नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर का एक बेहद खूबसूरत design लाई हूँ, जो बनाने में जितना ही आसान है, देखने में उतना ही खूबसूरत। इसे आप जेंट्स sweater में, ladies sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में, हैट में, सॉक्स में, शूज़ में, चाहे किसी भी मनचाहे प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। ये सब में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए हमें छः के मल्टीपल फंदे चाहिए और पांच फंदे एक्स्ट्रा। जैसे छः छः फंदे हम गिने तो लास्ट में पांच फंदे आने चाहिए, तो हमारा design अच्छी तरह सेट हो जाएगा। तो ये design का बॉर्डर बनाने के बाद ये design का पहला लाइन है और सामने से तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब तीन फंदे सीधा बुनेंगे, एक, दो और तीन। तो पहला फंदा एज स्टिच है और उसके बाद हमने तीन फंदे सीधा बुना। फिर उन अपनी ओर करेंगे, एक फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर करेंगे, अगले फंदे को स्लिप करेंगे, इसे हमें बुनना नहीं है, यूं ही सरका लेना है। फिर उन अपनी ओर करेंगे और अगला फंदा उल्टा। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। तो पहला फंदा हमने स्लिप किया, ये एज स्टिच है, फिर तीन फंदा उल्टा, फिर, फिर तीन फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, फिर उल्टा। तो फिर इन्हीं छह फंदों को हम दोहराएंगे, तीन फंदा सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, उन अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, फिर स्लिप किया, फिर उल्टा। फिर से हम design बनाएंगे, तीन फंदा सीधा, उन अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर, नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर, एक फंदा उल्टा। तो हमने पहला फंदा स्लिप किया, उसके बाद तीन फंदा सीधा बुना। अब देखिए लास्ट में हमारा तीन फंदा आया है, तो ये हो गए साइड के तीन फंदे ये, और ये दो फंदे हमारे एज स्टिच। तो हमारा छः के मल्टीपल फंदे और तीन फंदा ये और दो फंदा ये, पांच फंदा एक्स्ट्रा हो गया।
अब हम रॉन्ग साइड पे हैं और ये हमारा दूसरा लाइन है। तो हम पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन। तो ये हमारे चार फंदे हो गए। अब उन दूसरी ओर करेंगे। ये देखिए, ये हमारा सीधा फंदा है। इधर से हमने उल्टा बुना था तो ये सीधा फंदा उन अपनी ओर किया है। देखिए, ये फंदा हमने स्लिप किया था तो इसे वापस स्लिप कर लेंगे उन दूसरी ओर और ये फंदा हम सीधा बुनेंगे। इधर से हमने उल्टा बुना था, रॉन्ग साइड से ये सीधा हो जाएगा। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदा सीधा, उन अपनी ओर अगले फंदे को स्लिप करना है, उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदा सीधा, उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदा सीधा, उन अपनी ओर अगले फंदे को स्लिप करना है, उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदा सीधा। और लास्ट में देखिए ये चार फंदे बचे, तीन फंदा साइड का, एक फंदा एज स्टिच। तो इन चार फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा ये दूसरा लाइन कंप्लीट होता है। अब ये design का तीसरा लाइन है और सामने से, तो तीसरे लाइन में हम अपने दूस-, पहले लाइन को ही दोहराएंगे, यानी चार फंदा सीधा, चार फंदा सीधा, उन अपनी ओर किया, एक फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर अगले फंदे को स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर अगला फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर। अब नेक्स्ट तीन फंदा, यहाँ से फिर दूसरा design शुरू हो जाएगा। देखिए पहला फंदा एज स्टिच और ये छह फंदे का design, तो यहाँ से हमारा दूसरा design शुरू हो जाएगा, यानी तीन फंदा सीधा और फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा स्लिप करना है और नेक्स्ट फंदा उल्टा। तो ये छह फंदे का design हो गया। अब फिर अगले छह फंदे में हम design डालेंगे, तीन फंदा सीधा, उन अपनी ओर एक फंदा उल्टा, स्लिप करना है, फिर उल्टा, और लास्ट में चार फंदे बचे हैं जिन्हें हम सीधा बुन लेंगे। और फोर्थ रो को हम फोर्थ रो में हम अपने दूसरे कलर, अ, लाइन को ही दोहराएंगे। तो ये हमारा चार लाइन कंप्लीट हो गया। अब पांचवें लाइन में हम design को चेंज कर देंगे। अब ये वाला हिस्सा यहाँ पे आ जाएगा, यानी पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, फिर उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदे को स्लिप करना है, उन अपनी ओर अगला फंदा उल्टा। यानी ये तीन फंदे का design जो है वो तीन सीधे फंदों पे आ जाएगा और यहाँ पे हम तीन फंदा सीधा बुनेंगे। यहाँ पे जहाँ उल्टा स्लिप उल्टा था, अब यहाँ पे तीन फंदे सीधे हो जाएंगे, दूसरी ओर तीन फंदे सीधे। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन छह फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। अब देखिए यहाँ पे तीन फंदे सीधे हैं तो यहाँ हो जाएगा एक फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है, एक फंदा उल्टा, तो तीन फंदे का design हो गया। अब यहाँ पे जो तीन फंदे थे यहाँ पे हो जाएगा तीन फंदा सीधा, एक, दो और तीन, तीन फंदा सीधा। और फिर यहाँ पे तीन फंदा सीधा है, यानी यहाँ हो जाएगा एक फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है, फिर एक फंदा उल्टा और यहाँ पे तीन फंदा सीधा। अब लास्ट में चार फंदा बचा है तो उन अपनी ओर करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, नेक्स्ट फंदे को स्लिप करेंगे, लास्ट फंदा उल्टा, और ये जो है हमारा एज स्टिच है इसे हम सीधा बुन लेंगे। अब रॉन्ग साइड से पहला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर उन अपनी ओर अगले फंदे को स्लिप करेंगे, उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदा सीधा, उन अपनी ओर। अब देखिए ये तीन फंदे हैं जिन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। अब देखिए एक design, छह फंदों का एक design यहाँ बन गया है, यानी अब यहाँ से फिर से design शुरू हो जाएगा। तो उन दूसरी ओर करेंगे, एक फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है, उन दूसरी ओर अगला फंदा सीधा, उन अपनी ओर। फिर देखिए तीन, ये पहले पिछली लाइन में जहाँ design बने बना था, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीन उल्टे फंदे आ जाएंगे। इस साइड से तीन फंदे सीधे और रॉन्ग साइड से तीन फंदे उल्टे, तो एक, दो और तीन फंदे उल्टे। उन दूसरी ओर एक फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है, उन दूसरी ओर सीधा, उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा। अब लास्ट में चार फंदा बचा है तो एक फंदा सीधा हो जाएगा, उन अपनी ओर नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, उन दूसरी ओर तीसरा फंदा सीधा, उन अपनी ओर और लास्ट फंदा इसे हम उल्टा बुनेंगे।
अब नेक्स्ट लाइन हम सातवें लाइन में हम अपने पांचवें लाइन को ही दोहराएंगे, यानी पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर उन अपनी ओर उल्टा, नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, फिर उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा सातवां लाइन कंप्लीट हो गया। अब ये आ, हम रॉन्ग साइड में हैं और ये design का आठवां लाइन है। तो पहला फंदा स्लिप करेंगे और आठवें लाइन में हम अपने छठे लाइन को ही दोहराएंगे। पहला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा, अगले फंदे को स्लिप करना है, उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदा सीधा, उन अपनी ओर और फिर तीन फंदा उल्टा, एक, दो और तीन। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। अब फिर यहाँ से हमारा दूसरा design शुरू हो जाएगा, यानी उन दूसरी ओर करेंगे, अगला फंदा सीधा, उन अपनी ओर, नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है, उन दूसरी ओर, नेक्स्ट फंदा सीधा, उन अपनी ओर, फिर तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन। लास्ट में चार फंदे बचे हैं तो सीधा, स्लिप, सीधा और लास्ट फंदा उल्टा। तो ये हमारा आठ लाइन का design बनके तैयार हो गया है। अब ऊपर ऊपर इन्हीं आठों लाइनों को हमें दोहराना है। तो देखिए फ्रेंड्स, design बनके तैयार हो गया है। सामने से ये ऐसा है, इन्हीं आठों लाइनों को दोहराने से ये design बनके तैयार है। देखिए सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो फ्रेंड्स, design आपके सामने है। आठ लाइन का ये रिपीटेड design है और design आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको design अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, design को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।